माला सेरी ढूंगरी की साडू माता की सवाई भोज महराज की सवाई भोज महराज की देव नाराण भगवान की साडू माता गुर्जरी की इतपो भुमी महादानी बग्लावस शुर्विरारी कर्म भुमी और देव नाराण भगवान री जनव भुमी माला सेरी ढूंगरी न मारो प्रनाम श्री हेमराज जी गुजर, श्री सुरेश दाज जी, दीपक पातिल जी, राम प्रसाद अबाई जी, अर्जुन मेगवाल जी, सुभास बहडिया जी, और देश भर्चे पधारे, मेरे प्यारे भाई और बहनों, आज इस पावन अवसर पर भगवान देव नारण जी का बुलावा आया, और जब बहगवान देव नारण जी का बुलावा आये, और कोई मोका छोड़ता है क्या, मैं भी हाजीर हो गया, और आप याद रखिये, ये कोई प्रधान मंत्री यहां नहीं आया है, मैं पूरे भक्ति भाव से आपी की तरह एक, एक यात्री के रूप में आशिरवार लेने आया हो, अभी मुझे यग्यशाला में पुर्णावुती देने का भी सौभागे मिला, मेरे लिए ये भी सौभागे का विशह है, कि मुझ जैसे एक सामान्य व्यक्ति को आज आपके बीच आकर के, भगवान देवनारायण जी का और उनके सभी भक्तों का आशिरवाद प्राप्त करने का एक पुन्य प्राप्त हुआ है, भगवान देवनारायण और जनता जनारदान दोनों के दर्शन करके, मैं आज धन्य हो गया हूँ, देश भर्चे यहां पधारे सभी सद्धानों की भाती मैं भगवान देवनारायण से अनवरत राष्ट्र सेवा के लिए गरीबों के कल्याण के लिए आशिरवाद मांगने आया हूँ, साथियों ये भगवान देवनारायण का एक हजार एक सो ग्यारवा अवतरण दिवस है, सब्ता भर्चे यहां इससे जुड़े समारों चल रहे हैं। जितना बड़ा ये आउसर है, उतनी ही भव्यता, उतनी दिव्यता, उतनी ही बड़ी भागिदारी गुर्जर समाज ने सुनिश्चित की है। इसके लिए मैं आप सभी को बदहाई देता हूँ, समाज के प्रतेख व्यक्ति के प्रयास की सराना करता हूँ। भाईव और बैनों, भारत के हम लोग हजारों वर्षों पुराने अपने इतिहास, अपनी सभ्यता, अपनी संस्कृती पर गर्व करते हैं। दुनिया की अनेक सभ्यताएं समय के साथ समाप्त हो गई। परिवर्तनों के साथ खुद को ढाल नहीं पाई। भारत को भी भाउगोलिक, सांस्कृति, सामाजी और वैचारी क्रुप से तोड़ने के बहुत प्रयास हुए। लेकिन भारत को कोई भी ताकत समाप्त नहीं कर पाई। भारत सिर्फ एक भुभाग नहीं है, बलकि हमारी सभ्यता की, संस्कृति की, सद्भावना की, संभावना की एक अभिव्यक्ति है। इसलिए आज भारत अपने भैववशाली बविष्य की नीव रख रहा है। और जानते हैं, इसके पीछे सबसे बड़ी प्रेड़ा, सबसे बड़ी शक्ति क्या है? किसकी शक्ति से? किसके आशिरवात से? भारत अटल है, अजर है, अमर है। मेरे प्यारे भाईयों और बेहनों, ये शक्ति हमारे समाज की शक्ति है। देश के कोटी कोटी जनों की शक्ति है। भारत की हजारों वर्षों की यात्रा में समाज सक्ति की बहुत बड़ी भूमिका रही है। हमारा ये सवभाग्य रहा है कि हर महत्वपू काल में हमारे समाज के भीतर से ही एक ऐसी उर्जा निकलती है। जिसका प्रकाश सब को दिशा दिखाता है, सब का कल्यान करता है। भगवान देव नारण भी ऐसे ही उर्जा पुंज थे, अवतार थे, जिनोंने अत्याचारियों से हमारे जीवन और हमारी संस्कृति की रक्षा की है। बेरुप में मात्र, मात्र 31 वर्ष की आयू बिता कर, जन्मानस में अमर हो जाना, सर्वसिद्ध अवतार के लिए ही संभव है। उन्होंने समाज में फैली बुराईयों को दूर करने का साहस किया, समाज को एक जुड किया, सम्रस्ता के भाव को फैलाया। भगवान देव नारायन ने समाज के विबिन वर्गों को साथ जुड कर, आदर्श व्यवस्ता कायम करने की दिशा में काम किया। यही कारण है कि भगवान देव नारायन के प्रती समाज के हर वर्ग में स्रद्धा है, आस्था है। इसलिए भगवान देव नारायन आज भी लोक जीवन में परिवार के मुख्या की तरह है, उनके साथ परिवार का सुख दुख बाटा जाता है। भाई और भेनों, भगवान देव नारायन ने हमेशा सेवा और जन कल्यान को सर्वोच्चता दी। यही सीख, यही प्रिणा लेकर हर स्रद्धालू यहां से जाता है। जिस परिवार से वे आते थे, वहां उनके लिए कोई कमी नहीं थी। लेकिन सुख सुविधा के बजाय, उन्होंने सेवा और जन कल्यान का कठीन मार्ग चुना। अपनी उर्जा का उप्योग भी उन्होंने प्राणी मात्र के कल्यान के लिए किया। भाई और बहनों, भला जी भला, देव भला। इसी उद्गोष में भले की कामना है, कल्यान की कामना है। भगवान देव नारण ने जो रास्ता दिखाया है, वो सबके साथ से सबके विकास का है। आद देश इसी रास्ते पर चल रहा है, बीते आठ नव वर्षों से देश समाज के हरुस वर्ग को ससक्त करने का प्रयास कर रहा है। जो उपेक्षित रहा है, बन्चित रहा है, बन्चितों को वरियता इस मंत्र को लेकर के हम चल रहे हैं। आप याद करिए, राशन मिलेगा या नहीं, कितना मिलेगा, ये गरीब की कितनी बड़ी चिंता होती थी। आज हर लाभार्थी को पूरा राशन मिल रहा है, मुप्त मिल रहा है। अस्पताल में इलाज की चिंता को भी हमने आउश्मान भारत योजना से दूर कर दिया है। गरीब के मन में घर को लेकर, टॉयलेट, बिजली, गैस कनेक्शन को लेकर चिंता हुआ करती थी, वो भी हम दूर कर रहे हैं। बैंक से लिन दिन भी कभी बहुत ही कम लोगों के नसीब होती थी, आज देश में सभी के लिए बैंक के दरवाजे खुल गए हैं। साथियों, पानी का क्या महत्व होता है, ये राजस्तान से बहला बहतर कौन जान सकता है। लेकिन आजादिक अनेक दसकों बाद भी, देश के सिरफ तीन करोड परिवारों तक ही, नल से जल की सुविदा थी। सोला करोड से जादा ग्रामिर परिवारों को पानी के लिए संगर्ष करना पड़ता था। बीते साड़े तीन वर्षों के बीतर देश में जो प्रयास हुए है। उसकी वज़े से अब ग्यारा करोड से जादा परिवारों तक पाइप से पानी पहुंच चुक लगा है। देश में किसानों के खेट तक पानी पहुंचाने के लिए भी बहुत व्यापक काम देश में हो रहा है। सिंचाई की पानमपारिक योजनाओं का विस्तार हो यार फिर नई टेकनिक के सिंचाई किसान को आज हर संभों मदद दी जा रही है। छोटा किसान जो कभी सरकारी मदद के लिए तरस्ता था उसे भी पहली बार पी एम किसान संभान निदी से सीधी मदद मिल रही है। यहां राजस्तान में भी किसानों को पी एम किसान संभान निदी के तहर 15,000 करोड रुपिये से अधिक सीधे उनके बैंक खातों में बेजे गए हैं। साथियों बगवान देवनाराण ने गव सेवा को समाज सेवा का समाज के ससक्ति करन का माध्यम बनाया था। बीते कुछ वर्षों से देश में भी गव सेवा का ये भाव निरंतर शसक्त हो रहा है। हमारे यहां पशों में खूर और मूँ की बिमारिया, खूर पका और मूँ पका कितनी बड़ी समस्या थी ये आप अच्छी तरह जानते हैं। इससे हमारी गायों को, हमारे पशुदन को मुक्ती मिलें। इसलिए देश में करोडों पशुओं के मुप्त ठिका करन का बहुत बड़ा अभियान चल रहा है। देश में पहली बार गव कल्यान के लिए राष्ट्रिय काम देनू आयोग बनाया गया है। राष्ट्रिय गोकुल मिसन से वज्ञानिक तरीकों से पशुपालन को प्रोच्चाहित करने पर बल दिया जा रहा है। पशुधन हमारी परंपरा हमारी आस्ता का ही नहीं बलकि हमारे ग्रामिड अर्थतंत्र का भी मजबुत हिस्सा है। इसलिए पहली बार पशुपालकों के लिए भी किसान क्रेडिट कार की सुविदा दी गई है। आज पूरे देश में गोबर्दन योजना भी चल रही है। ये गोबर सही खेती से निकलने वाले कच्रे को कंचन में बदलने का अभियान है। हमारे जो डेरी प्लांट है वे गोबर से पैदा होने वाली बिजली से ही चले। इसके लिए भी प्रयास किये जा रहे हैं। साथियों पिछले वर्ष स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर मैंने लाल के लिए से पंच प्राणों पर चलने का आग्र किया था। उद्देश यही है कि हम सभी अपनी विरासत पर गर्व करें। गुलामी की मानसिक्ता से बाहर निकले और देश के लिए अपने कर्तब्यों को याद रखे। अपने मनिश्यों के दिखाए रास्तों पर चलना और हमारे बलिदानियों, हमारे शूर्विरों के शौरिय को याद रखना भी इसी संकल्प का हिस्सा है। राजस्तान तो धरोहरों की धर्ती है, यहां स्रजन है, उत्साह और उत्सों भी है, परिशम और परुपकार भी है, शौर्य यहां गर-गर के संस्कार है। रग-राग राजस्तान के परियाय है, उत्राही महत्वा यहां के जन-जन के संगर्ष और संयम का भी है। यह प्रेरणास्थली भारत के अनेक गवरवशाली पलों की व्यक्तित्व की साक्षी रही है। तेजासी से पाबुजी तक, गोगाजी से रामदेव जी तक, बपारावल से महराणा प्रताप तक। यहां के महापुरुषों, जननायकों, लोक देवताओं और समाज सुधारकों ने हमेशा देश को रास्ता दिखाया है। इतिहात का शायदी कोई कालखन है, जिसमें इस मिट्टी ने राष्ट के लिए प्रेना न दि हो। इसमें भी गुर्जर समाज, शौर्य, पराकरम और देश भक्ति का परियाय रहा है। राष्ट्र रक्षा हो या पिर संस्कृति की रक्षा, गुर्जर समाज ने हर कालखन में प्रहरी की भूमी का निभाई है। क्रान्ति वीर, भूपसी गुर्जर, जीने विजैसी पथिक के नाम से जाना जाता है। उनके नेत्रुत्व में बिजोलिया का किसान अंदोलन, आजादी की लड़ाई में एक बड़ी प्रेरना था। कोतवाल, दन सींजी और जोगराज सींजी ऐसे अनेग युद्धा रहे हैं, जिनोंने देश के लिए अपना जीवन दे दिया। यही नहीं, राम प्यारी गुर्जर पन्ना धाय जैसी नारी शक्ती की ऐसी महान प्रेणए भी हमाए हर पल प्रेरित करती है। यह दिखाता है कि गुर्जर समाज की बहनों ने, गुर्जर समाज की बेटियों ने कितना बड़ा योगदान देश और संस्कृति की सेवा में दिया है। और यह परंपरा आज भी निरंतर सम्रद्य हो रही है। यह देश का दुर्भाग्य है कि ऐसे अंगिनित सिनानियों को हमारे इतिहास में वो स्थान नहीं मिल पाया। जो इसके वो हकदार थे जो उने मिलना चाहिए था। लेकिन आज का भारत नया भारत बीते दसकों में हुई उन भूलों को भी सुधार रहा है। अब भारत की संस्कृति और स्वतंत्रता की रक्षा के लिए भारत के विकास में जिसका भी योगदान रहा है। उसे सामने लाया जा रहा है। साथियों आज ये भी बहुत जरूरी है कि हमारे गुर्जर समाज की जो नई पीड़ी है। जो युवा है वो भगवान देव नारण के संदेशों को उनकी सिक्षाओं को और मजबूति से आगे बढाएं। ये गुर्जर समाज को भी ससक्त करेगा और देश को भी आगे बढाने में इससे मदद मिलेगी। साथियों 21 सदी का ये कालखन भारत के विकास के लिए राजस्तान के विकास के लिए बहुत एहम है। हमें एक जुट होकर देश के विकास के लिए काम करना है। आज पुरी दुनिया भारत की और बहुत उमीदों से देख रही है। भारत ने जिस तरह पुरी दुनिया को अपना सामर्थ दिखाया है, अपना दमखम दिखाया है। उसने शुर्विरों की इस धर्थी का भी गौरव बढ़ाया है। आज भारत दुनिया के हर बड़े मंच पर अपनी बात डंके की चोड़ पर कहता है। आज भारत दूसरे देशों पर अपनी निर्भरता कम कर रहा है। इसलिए ऐसी हर बात जो हम देश वास्यों की एक्ता के खिलाब है। उससे हमें दूर रहना है। हमें अपने संकल्पों को सिद्ध कर दुनिया की उम्मिदों पर खरा उतरना है। मुझे पूरा विश्वास है कि भगवान देव नाराण जी के अजिर्वात से हम सब जरूर सफल होंगे। हम कड़ा परिश्रम करेंगे। सब मिल करके करेंगे। सब के प्रयास से सिद्धी प्राप्त होके रहेगी। और ये भी देखिए कैसा संजोग है। भगवान देव नाराण जी का ग्यारा सो ग्यारवा आउतरन वर्ष। उसी समय बारत की G20 की अध्यक्सता और उसमें भी भगवान देव नाराण का अउतरन कमल पर हुआ था। और G20 का जो लोगो है उसमें भी कमल के उपर पूरी पृत्वी को बिठाया है। ये भी बड़ा सयोग है और हम तो वो लोग है जो पैदाई सी कमल के साथ हुई है। अर इसलिए हमारा आपका नाता कुछ गहरा है। लेकिन मैं पुझ संतों को प्रणाम करता हूँ। इतनी बड़ी तादाद में यहां आशिरवाद देने आये हैं। मैं समाज का भी रदय से अभार वेक्त करता हूँ। कि एक भक्त के रूप में मुझे आज यहां बुलाया। बक्ती भाव से बुलाया। ये सरकारी कारकम नहीं है। पूरी तरह समाज की शक्ती, समाज की भक्ती उसी ने मुझे प्रेरीत किया और मैं आपके बीच पहुँच गया। मेरी आप सबको अनेक अनेक शुपकाम नहीं है। जए देव दर्बार। जए देव दर्बार। जाए देव दर्वार! मंती जी के समक्ष आप सभी लोग तालिव हो जागे एक बार भारत माता की अब के बरस तुझे धर्ती की लानी भर देंगे अब के बरस